हेलो दोस्तों Moonjul vlog welcome to our channel. मैं हूं मुन और आप लोगों को हमारे मुंजुल ब्लॉग में welcome welcome to our channel. तो देखिए, सबसे पहले आप लोगों को ऐसे तीन पेन ले, लेना है। वो किस लिए लेना है मैं बाद में बोलूँगी। तो सबसे पहले आप लोगों को इसे नाम आम, फिर विषय, श्रेणी, रोल नंबर, तारीख सब कुछ लिख लेना है। और जो विषय है उसमें लिख लेना है लाचित पर निबंध। और फिर आप लोगों को मैंने बोला था ना कि <clears throat> तीन पेन लेना है, तो एक रेड, दूसरा ब्लू और दूसरा वो ब्लैक। और फिर ऊपर आप लोगों को रेड कलर से लिखना है लाचित पर निबंध। अगर आप लोग पेंसिल से लिख रहे हो तो कोई बात नहीं, उससे भी चल जाएगा ना। <clears throat> तो अभी फिर हमको लिखना है इसे <clears throat> भूमिका। अभी ये देखो, फिर स्टार्ट कर लेंगे, ठीक है। लिख लेना है ब्लैक कलर से भूमिका। तो मैंने पहले ब्लू कलर से लिख लिया था, फिर मैंने इसको सही कर दिया ब्लैक कलर से। <clears throat> तो आप लोगों को भूमिका लिखने के बाद लिखना है, लाचित का नाम इतिहास में बड़ा ही महत्वपूर्ण है। वे आहोम सेना के सेनापति और बरफुकन थे। वे मुगल सेनापति मुगल सेनापति राम सिंह और उनकी सेना को आ, सेना के आक्रमण से आसाम के आसाम को सुरक्षित किया। उन्हें अपने वीरता और कुशल नेतृत्व क्षमता के लिए जाना जाता है। फिर लिखना है जन्म तथा परिचय। फिर उनका जन्म सन 1622 के 24 नवंबर को हुआ था। उनके पिता का नाम नियचांग था, पर आसाम में आने के बाद उनका उनको मोमाई तामुली बरबरुआ के बरबरुआ और उनके और उनके सप्तम पुत्र को लाचित बरफुकन के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर हमारा परिचय भी दे रहे हैं हम, और हमने इसमें जन्म कहाँ कब हुआ था वो भी लिख लिया। उनके मा और उनके माता नागेश्वरी आईदेव। आसाम में आने आसाम में आने वाले लान फीमा वंश के प्रथम पुरुष थे लाचित बरफुकन।
उनके पिता उनके पिता प्रताप सिंह के राजत्व काल में बरबरुआ थे और लाचित बरफुकन चक्रध्वज के शासनकाल में और शासन काल में और वे आहोम सेना की सेनापति तथा शाही घुड़सवार में थे। इतना लिख के हमें लिखना है शिक्षा। अब शिक्षा हम थोड़ा सा ही लिखेंगे। शिक्षा पे लिखना है राज परिया परियाल में जन्म ग्रहण के वजह से उनको सामरिक तथा असामरिक शिक्षा ग्रहण करना पड़ा। फिर पीटीओ में हम पैराग्राफ चेंज कर लेंगे। ये हमने <laughs> माप लिया है कितना छोड़ कर लिखना है पैराग्राफ जो हम चेंज करेंगे। फिर लिखना है, राजा चक्रध्वज सिंह ने गुवाहाटी के शासक मुगलों के विरुद्ध अभियान करने के लिए लाचित का, लाचित की, लाचित को चयन किया। उपहार स्वरूप राजा ने लाचित को एक सोने की मूठ वाली तलवार मूठ वाली तलवार दो दी और विशिष्टता के प्रति पारंपरिक वस्त्र प्रदान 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 किया। तो अगर आप लोगों को ऐसे दिखने में डिस्टर्ब हो रहा है तो लास्ट में मैं आप लोगों के लिए कुछ फ़ोटोज़ भी दे दूँगी ताकि आप लोग अच्छे से इसको देख सको। मुगलों की कब्जे से गुवाहाटी को पुनर्प्राप्त करने के बाद लाचित बरफुकन सरा, सरायघाट की सरायघाट की लड़ाई के लड़ाई के, लड़ाई में इसकी रक्षा करने में सफल रहे। सरायघाट के, सरायघाट की देखो अभी मैं यहाँ पर सोच रही हूँ तो मैं यहाँ पर प्रैक्टिस कर रही थी थोड़ा सा लिख लिख के। तो अभी मेरा हाथ भी दुख रहा था, इतना कुछ लिख लिया मैंने। अगर इसको मैं बड़ा करके लिखती है एक एक लाइन छोड़ के लिखती तो ये चार पेज तो हो ही जाता। तो अभी मैं ऐसे एक साथ लिख रही हूँ। तो अभी <laughs> देखो अभी मैं ये टाइम पास कर रही हूँ। तो फिर से हम आ जाते हैं <clears throat> लिखने के लिए। सरायघाट की युद्ध के कुछ ही समय बाद उनकी मृत्यु हो गई। उनका मृत शरीर जोरहाट से 16 किलोमीटर दूर होलोंगपारा में राजा उदयादित्य द्वारा निर्मित लाचित स्मारक में विश्राम कर रहा है। उनका चित्र उपलब्ध नहीं है, लेकिन एक पुराने इतिवृत्त उनका वर्णन इस प्रकार करता है।
उनका मुँह चौड़ा था और पूर्णिमा के चंद्रमा की तरह दिखाई देता था। तो मैंने ये पहले ही लिख दिया कि आ, उनका शरीर कहाँ विश्राम कर रहा है। आप लोग चाहो तो वो बाद में आ, जब हम ख़त्म कर रहे होंगे उनका मृत्यु लिखकर तब आप लोग देख सकते हो इसको। फिर आप लोगों को लिखना है सरायघाट का युद्ध और फिर सोलह सौ बहत्तर। तो मैंने ये लिखा नहीं अभी लास्ट में मैंने लिख दिया। फिर लिखना है अहोम सेना द्वारा पराजित होने के बाद मुगल सेना ब्रह्मपुत्र नदी से ढाका से आ, आसम गुवाहाटी तक पहुँच गए। आ, इस दौरान अपने मामा की लापरवाही के वजह से लाचित बरफुकन ने अपने मामा को ये कहकर मार दिया कि देहत कोई मुमाई ढांगर न फिर ब्रैकेट में लिखना है देश से मामा बड़ा नहीं है। युद्ध के पहले चरण में मुगल सेनापति राम सिंह लाचित के प्रति एक चाल चले, पर वे इसमें विफल रहे। युद्ध के अंतिम चरण पर मुगल सेनाएँ नदी से वार कर करे, करने लगे। तब अहोम सेना लड़ने की इच्छा खोने लगे। लाचित गंभीर रूप से बीमार थे, पर फिर भी वे एक नाव पर चढ़ के सात नावों के साथ मुगल और मुगलों के ओर बढ़ने लगे। उन्होंने कहा, यदि आप भागना चाहते हैं तो भाग जाए। महाराज ने मुझे एक कार्य सौंपा है, कार्य सौंपा है और मैं इसे पूरा करूँगा। नदी में भीषण युद्ध हुआ और लाचित विजयी हुए। अब लिखना है समाप्त और मृत्यु। वीर लाचित के पराक्रम और सरायघाट के युद्ध में विजयी होने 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 की वजह से आसाम में आसाम में हर वर्ष लाचित दिवस मनाया जाता है। सरायघाट की फिर पैराग्राफ चेंज करना है। सरायघाट की, के लड़ाई के कुछ ही समय बाद उनकी उनकी मृत्यु हो गई। सोलह सौ बहत्तर में शहीद होने वाले सारे वी, वीरों के वीरों को होलोंगपारा में मैदान दिया। तो ये सोलह सौ बहत्तर में जो मैदान दिया उसके पहले आप लोग वो लिख सकते हो कि उनका शरीर कहाँ विश्राम कर रहा है। ये सारे फ़ोटो स्क्रीन में शो हो रहे हैं, आप लोग चाहो तो ये स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट करके रख सकते हो। तो आप लोगों को हमारा आज का वीडियो कैसा लगा मुझे तो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो like share subscribe and comment करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.